नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel vacancy guru में। दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने VACANCY GURU channel को rscit के मामले में ऑल ओवर राजस्थान में नंबर वन की रैंक दिला दी है। जी हाँ दोस्तों, आपके प्यार से, आपके लाइक शेयर व्यू आदि से VACANCY GURU channel आज rscit में नंबर वन पर है। तो दोस्तों इसी प्रकार आपका प्यार हमें मिलता रहे, इसी प्रकार हम आपकी सहायता करते रहें, बस इसी से हमारा और आपका दोनों का प्यार बना रहे। ठीक है, तो हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर। बिना समय गवाए इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पूरे पैंतीस प्रश्न, और ध्यान रखना पैंतीस के पैंतीस प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं। कुछ प्रश्न मैंने इसमें रिपीट में लिए हैं, कुछ नए प्रश्न हैं, तो सभी प्रश्नों को हम पढ़ेंगे। जो नए प्रश्न हैं आपको देखना है कि उनमें आपकी तैयारी कैसी है, और कुछ पुराने प्रश्न हैं जो भी आपको आते हैं नहीं आते, इससे आपको मालूम चलेगा कि हमारी तैयारी का क्या स्तर है। तो दोस्तों किसी भी प्रकार की परेशानी हो कमेंट करके ज़रूर बताएं, साथ ही साथ कमेंट ये भी करें कि आप कहां से इस वीडियो को देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, अगर आप कंप्यूटर में एक से अधिक प्रोसेसर है, मतलब अगर आपके कंप्यूटर में एक से अधिक प्रोसेसर है तो उसे हम क्या कहेंगे? दोस्तों अगर एक से अधिक कोई चीज़ होती है तो उसको हम मल्टी कहते हैं, इस बात का आपको मालूम है मल्टी। और यहाँ पर पूछा जाए कि प्रोसेसर मतलब एक से अधिक प्रोसेसर हो तो उसे मल्टी प्रोसेसर कहेंगे। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है और आप सभी को आ जाना चाहिए ये वाला। अब अगर एग्जाम में एक प्रश्न आ गया तो आप आसानी से कर सकते हैं कि अगर एक से अधिक प्रोसेसर होगा तो मल्टी प्रोसेसर, ठीक है, एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा टास्क होगा तो मल्टी टास्क, इसी प्रकार एक से ज़्यादा यूजर होते हैं तो मल्टी यूजर। तो आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। एक बाइट कितने बिट के बराबर होता है? एक बाइट कितने बिट के बराबर होता है? एक बाइट इक्वल्स टू एट बिट, ठीक है, यानी एक बाइट में आठ बिट, बिट होते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। अब बिट होता क्या है, देखिए मेमोरी की मापने की इकाई होती है बिट, ठीक है। जैसे हम आ, मिल्क लेके आते हैं, दूध, उसको लीटर में मापते हैं। अगर हम चीनी लेकर आते हैं उसको केजी में मापते हैं। वैसे ही मेमोरी को मापने के लिए जो है इकाई होती है वो होती है बिट, ठीक है ना। बिट सबसे छोटी इकाई होता है। जैसे ग्राम, उसके बाद किलोग्राम आता है, उसके बाद जो है क्विंटल आता है, उसी प्रकार टन आता है। उसी प्रकार मेमोरी की सबसे छोटी इकाई बिट होती है। बिट के बाद किलो, आ, बिट के बाद बाइट होता है, ठीक है, आठ बिट में एक बाइट होता है, ठीक है। बिट के बाद बाइट हो गया, सबसे छोटा बिट होता है, उसके बाद बाइट होता है, उसके बाद किलो बाइट होता है, के बी जिसे हम कहते हैं, उसके बाद एम बी होता है मेगाबाइट, उसके बाद जी बी होता है गीगाबाइट, उसके बाद टी बी होता है टेराबाइट। तो यहाँ पर सबसे छोटा इकाई हो गया बिट, फिर बाइट, किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट और टेराबाइट, ऐसे करके ये मेमोरी की इकाइयाँ हैं, ठीक है। आपसे पूछा जाए सबसे छोटा इकाई है बिट और सबसे बड़ा इकाई है टेराबाइट। ओके, आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन।
और ध्यान रखना बिल्कुल अच्छे से आपको ये चीज़ समझ में भी आएगी कि कैसे मैं आप लोगों को ये समझा रहा हूँ। मेन चीज़ ये होती है, प्रश्न तो बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको बता देंगे, पर एक्चुअल प्रश्न कहाँ से आ रहे हैं, एक्चुअल प्रश्न जो आपके लिए हम लेकर आते हैं VACANCY GURU. देखो इस बार पहला एग्जाम तो है नहीं जिसमें हम ये वीडियोस बना रहे हैं, बहुत सारे एग्जाम्स के लिए वीडियोस बनाए हैं और बहुत बार एग्जाम में 90 प्लस स्टूडेंट्स को बनवाई है हमने, ठीक है। और बहुत बच्चे मेहनत करके, अब देखो मैं तो ऐसा नहीं कहूँगा कि हमने बनवाई है, जब तक बच्चे खुद नहीं पढ़ेंगे तब तक नहीं बनेगी। प्रश्न मैं आपको दे सकता हूँ, पढ़ना आपको पड़ेगा, समझना आपको पड़ेगा, ठीक है। व्यूज़ आपको बढ़ाने पड़ेंगे यूट्यूब पर। तो ये चीज़ जब तक हम देखेंगे नहीं तब तक सीखेंगे नहीं, और सीखेंगे नहीं तो आपका परसेंटेज बनेगा नहीं। तो यही चीज़ आपको समझनी है बस। निम्न में से किस सर्च इंजन का विकास माइक्रोसॉफ्ट ने किया है? और दोस्तों इसका सही जवाब है बिंग। बिंग सर्च इंजन है जिसका विकास जो है वो माइक्रोसॉफ्ट यानी एम एस, एम एस ने किया है, ठीक है। आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। ऑनलाइन शॉपिंग यानी ई कॉमर्स, यहाँ पर ई कॉमर्स जो है, ई कॉमर्स का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। कहीं पे भी ई आ जाए ना कंप्यूटर शब्दावली में, ई कॉमर्स, ठीक है। इसके अलावा ई लर्निंग, ई गवर्नेंस, कुछ भी ई के साथ आता हो समझ जाओ इलेक्ट्रॉनिक है। ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल, समझ गए। ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक, कहीं पे भी आ जाए इलेक्ट्रॉनिक। आगे हम चलते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग यानी ई कॉमर्स पर भुगतान का माध्यम है। जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, समझना कैसे है, खुद के ऊपर लेकर देखो, सामान्य एक प्रश्न को बनाओ। जब हम शॉपिंग करते हैं तो शॉपिंग करते हैं, ऑनलाइन सामान खरीदते हैं, उसमें पैसा हमें चुकाना होता है। पैसा चुकाने के लिए हम पैसा कैसे कैसे चुका सकते हैं? अब आपको पता है कि हम ऑनलाइन माध्यम से भी चुका सकते हैं और आ, घर पर सामान मंगा कर उस समय भी पैसा दे सकते हैं, जिसे हम कैश ऑन डिलीवरी कहते हैं। तो यहाँ पर यही सारे ऑप्शन हैं। ऑनलाइन किस किस माध्यम से चुकाया जा सकता है? देखो ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग से चुका सकते हैं, मोबाइल बैंकिंग से चुका सकते हैं, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से चुका सकते हैं, या फिर ऑफलाइन अगर हम दे तो कैश ऑन डिलीवरी हम दे सकते हैं। ये ऑनलाइन पेमेंट के माध्यम है, यानी ऑल ऑफ the above इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, मोबाइल हॉटस्पॉट द्वारा अपने मोबाइल पर इंटरनेट एक्सेस करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? मोबाइल हॉटस्पॉट जब हम ऑन करते हैं तो हॉटस्पॉट तो क्या होता है, सेंडर होता है, ठीक है, डेटा को सेंड करता है। और रिसीवर कौन होता है? रिसीवर, रिसीवर होता है वाईफाई, ठीक है ना, जो रिसीव करने का कार्य करता है। तो सेंडर और रिसीवर, सेंडर तो होता है जो भेजता है वो तो होता है हॉटस्पॉट, और जो प्राप्त करता है वो होता है वाईफाई। ओके, वाईफाई डेटा को रिसीव करने का काम करता है। आपसे पूछा जाए, ध्यान रखना, हॉटस्पॉट का यूज़ किस में किया जाता है, हॉटस्पॉट का कार्य क्या है? तो हम कह सकते हैं हॉटस्पॉट का कार्य हमारे डेटा को दूसरे के साथ शेयर करने के लिए किया जाता है, या फिर हम अपने डेटा को दूसरे किसी को देना चाहे तो हॉटस्पॉट का प्रयोग कर सकते हैं। आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः में। जब आप विंडो टेन में नया फोल्डर बनाते हैं तो वह डिफ़ॉल्ट किस नाम से बनता है? आपसे पूछा जाए विंडोज़ में जब हम नया फोल्डर बनाते हैं, ठीक है, तो वो किस ना किस नए फोल्डर के नाम से बनता है, मतलब वो नया फोल्डर बनेगा वो किस नाम से बनता है। ऑप्शन यहाँ पर है my folder, new folder, folder या फिर विंडो फोल्डर। मित्रों आप सभी को मालूम होना चाहिए कि जब भी हम नया फोल्डर बनाते हैं तो वो न्यू फोल्डर के नाम से बनता है, ठीक है, न्यू फोल्डर। आपसे पूछा जाए कि न्यू फोल्डर की शॉर्टकट की क्या होती है, नया फोल्डर बनाने की शॉर्टकट की, तो आप बताओगे कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस एन, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट एन नया फोल्डर बनाने की शॉर्टकट की होती है। एक वेब पेज जो किसी वेबसाइट को खोलने पर सबसे पहले खुलता है क्या कहलाता है? आपसे पूछा गया है कि जब हम किसी वेबसाइट को खोलते हैं तो वेबसाइट को खोलने पर सबसे पहला जो पेज हमारे सामने प्रदर्शित होता है, जो पेज हमारे सामने दिखाई देता है, सबसे पहला फर्स्ट पेज ऑफ वेबसाइट क्या कहलाता है? और मित्रों इसका सही जवाब है home page. Home page website का पहला पेज होता है। किसी भी वेबसाइट का फर्स्ट पेज क्या कहलाता है? होम पेज कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्न में से कौन सी जानकारी आधार कार्ड से संबंधित नहीं है? मतलब आधार कार्ड में इनमें से क्या नहीं होता? आप सभी को मालूम होना चाहिए, आधार कार्ड में व्यक्ति का नाम होता है, फोटोग्राफ व्यक्ति की होती है, आंखें स्कैन व्यक्ति की की जाती है, सीवीवी नहीं होता। मतलब इसका सही जवाब क्या है? इस क्वेश्चन का सही जवाब है सीवीवी। सीवीवी क्या होता है? सीवीवी तीन डिजिट का, थ्री डिजिट एक नंबर है जो कहाँ होता है? क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड में होता है, जो कि लेन देन को सुरक्षित बनाने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। और यहाँ पर सीवीवी का पूरा नाम क्या है? सीवीवी का फुल फॉर्म होता है card verification value. Card verification value. वापस से बोलता हूँ, सीवीवी का फुल फॉर्म होता है card verification value. Question number नौ, क्वेश्चन नंबर नौ पढ़ने से पहले मैं आप सभी को, आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मुझे जितने आप लोग सभी व्यूवर्स हैं उतने ही लाइक इस वीडियो पर दे दीजिए, ताकि रैंक में और ज़्यादा सुधार हो और आप लोगों की हमारी टीम अच्छे से सहायता कर पाए। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, जहाँ पर भी आप जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप चलाते हैं, सोशल मीडिया नेटवर्क यूज करते हैं, वहाँ पर एक बार आप सभी का मुझे शेयर चाहिए। इस वीडियो को लिए मैं विशेष आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर नौ है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है। इनमें से कौन सा एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है? Windows 98, Android operating system, Mint operating system या फिर एम एस वर्ड। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि Android operating system mobile operating system का उदाहरण है। ठीक है, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम और कौन-कौन से होते हैं ये भी समझ लीजिए। एक तो एंड्रॉयड है, एक माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है, एक विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है और एक आईओएस है जो कि एप्पल कंपनी के मोबाइल्स में होता है। तो तीन प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम हो गए, एक तो गया माइक्रोसॉफ्ट का, एक आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम और एक एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम। आगे हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस में, किसी शब्द के बारे में उसी पेज के नीचे लिखा गया छोटा विवरण क्या कहलाता है? मित्रों ये प्रश्न पहले भी मैंने बताया है, किसी शब्द के बारे में उसी पेज के नीचे लिखा गया छोटा विवरण फुटनोट कहलाता है और पूरे डॉक्यूमेंट के अंत में जो लगता है उसे हम एंड नोट कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, गूगल मैप्स का उपयोग किस लिए किया जाता है? दोस्तों गूगल मैप का प्रयोग रास्ता खोजने के लिए किया जाता है, ठीक है, स्थान का पता लगाने के लिए किया जाता है, और उसके बाद अलावा जो है इसमें इनका इसमें ये वाला इस्तेमाल नहीं है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि गूगल मैप्स का इस्तेमाल रास्ता खोजने के लिए और दिशाएं प्राप्त करने के लिए किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर बारह है, एम एस वर्ड 2010 में फॉर्मेट पेंटर की शॉर्टकट की क्या होती है? What is the format, what is the shortcut key of format painter, ठीक है। और इसका सही जवाब है control plus shift plus C, option B. Control C तो कॉपी का होता है और control shift C copy formatting का होता है, मतलब फॉर्मेट पेंटर का होता है। आगे हम चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है, खालिस्तान राजस्थान सरकार द्वारा क्लाउड आधारित भंडारण समाधान है, यानी राजस्थान सरकार का क्लाउड स्टोरेज कौन सा है? ऑप्शन है राजीव वॉलेट, राजी ज्ञान, आरपीएससी या फिर राजी साइन। और इसका सही जवाब है दोस्तों राजीव वॉलेट। ई वॉलेट का यूज़ ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स को दस सत्यापित करने के लिए किया जाता है, डॉक्यूमेंट्स को स्टोर करने के लिए किया जाता है और इसमें डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन रूप से ही वेरीफाई हो जाते हैं, मतलब ऑफलाइन अपने को नहीं कराना, आज कराने की आवश्यकता नहीं पड़ती। डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम भी ये होता है। आगे हम चलते हैं, आईपी पते को डोमेन नाम का अनुवाद करता है, मतलब ऐसा कौन सा इनमें ऑप्शन है जो आईपी को, आईपी को क्या करता है, यूआरएल में बदलता है, डोमेन नेम यानी कि यूआरएल में बदलता है। आईपी को यूआरएल में बदलने वाला डीएनएस होता है दोस्तों, आईपी को यूआरएल में बदलने वाला डीएनएस होता है। चैप्टर नंबर चार में से ये प्रश्न आया आपकी बुक में। और डीएनएस का फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम या फिर domain name server. Question number पंद्रह है, टेबल बनाते समय एम एस वर्ड में माउस का पॉइंटर किस आकार में बदल जाता है? टेबल जब हम बनाते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में तो माउस का पॉइंटर कौन से आकार में बदल जाता है? तो आप सभी का जवाब होना चाहिए पेंसिल के आकार में। टेबल बनाते समय पेंसिल के आकार में बदल जाता है। फॉर्मेट पेंटर का यूज करते समय पेंट ब्रश के रूप में रूप में प्रयोग जो है वो परिवर्तित हो जाता है। अगला प्रश्न है, शुरू से स्लाइड शो को शुरू करने के लिए, शुरू से स्लाइड शो देखने के लिए कौन से बटन का प्रयोग करते हैं? दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है slide show from beginning, from beginning, ठीक है, शुरू से स्लाइड शो देखना है तो शॉर्टकट क्या है? और इसका सही जवाब है दोस्तों एफ फाइव, ठीक है ना। एफ फाइव का यूज शुरू से स्टार्ट से स्लाइड शो देखने के लिए किया जाता है फ्रॉम बिगिनिंग, और वर्तमान स्लाइड से देखने के लिए शिफ्ट प्लस एफ फाइव पहला, ठीक है। वर्तमान स्लाइड से देखना हो करंट स्लाइड, यानी कि एक प्रेजेंटेशन में पाँच स्लाइड है और आप उनमें से तीन नंबर स्लाइड पर हो, आप चाहते हो कि शुरुआत से स्लाइड शो देखूँ तो आप एफ फाइव बटन दबाओगे, आप चाहते हो मैं तीन नंबर से स्टार्ट करूँ तो फिर आप शिफ्ट प्लस एफ फाइव दबाओगे। ऐसे ही चलते हैं अगले प्रश्न सत्रह नंबर पर, निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन है? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर Google dot com search engine है, Bing dot com search engine है, बोथ यानी कि ए और बी दोनों इसका सही जवाब है, ये दोनों सर्च इंजन है। और ये डब्ल्यू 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 ये वाली V M O U Vardhman Mahavir open university Kota की वेबसाइट है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? इंटरनेट एक्सप्लोरर ऑप्शंस हैं music player, calculator, web browser या फिर चैट रूम। और इसका सही जवाब है दोस्तों web browser, web browser Internet Explorer.
है, ठीक है, जिसका नाम बदलकर आजकल माइक्रोसॉफ्ट एज कर दिया गया है। दोस्तों यदि आप RSCIT की आंसर की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि RSCIT की जब एग्ज़ाम हो तो आंसर की सबसे पहले हमें मिले और सभी प्रकार की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की जानकारी या फिर आपको RSCIT के सभी वीडियोज़, इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिंक सबसे पहले मिले, तो आप चैनल को अभी Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। आगे हम चलते हैं, एम एस एक्सेल में चयनित सेल का छनन खालिस्तान कुंजी द्वारा किया जाता है। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, बस आपके समझने में थोड़ी दिक्कत होगी। एम एस एक्सेल में चयनित सेल का छनन करने के लिए कौन सा शॉर्टकट है? अब आपके समझ में नहीं आएगा कि सर ये चयनित सेल का छनन होता क्या है, और मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इसका मतलब होता है फिल्टरिंग। फिल्टरिंग, ठीक है ना, फिल्टर की शॉर्टकट की क्या है? एम एस एक्सेल में फिल्टर करने की शॉर्टकट क्या है? ऑप्शन है control shift L, control shift C, control P और कंट्रोल शिफ्ट एफ। इसका सही जवाब है दोस्तों कंट्रोल शिफ्ट एल। फिल्टर करने की शॉर्टकट क्या होती है? Control plus shift plus L. Next प्रश्न है, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप क्या है? पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोस्तों दोस्तों दोनों ही स्लाइड ओरिएंटेशन है, ठीक है ना। मतलब दो प्रकार के पेज होते हैं, एक सीधा पेज एक आड़ा पेज। ये जो सीधा पेज है जिसकी ऊंचाई ज़्यादा है ये वाला पोर्ट्रेट पेज होता है, और एक आड़ा पेज होता है जिसकी चौड़ाई ज़्यादा ऊंचाई कम होती है वो लैंडस्केप पेज होता है। जैसे एग्जाम में नोट, एग्जाम में जब हम एग्जाम देते हैं तो वहाँ पर कॉपी मिलती है एग्जाम की, वो वाला लैंडस्केप फॉर्मेट में होता है ऐसा वाला, ठीक है। और एक सीधा पेज होता है सीधा ऐसा, वो वाला पोर्ट्रेट होता है। आगे हम चलते हैं, एम एस एक्सेल में चयनित सेल का छनन की शॉर्टकट की, ये मैंने बता दिया control shift L. Okay, next प्रश्न है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स और क्रोम खालिस्तान के उदाहरण हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स और क्रोम ये तीनों ही वेब ब्राउजर के उदाहरण हैं, तो वेब ब्राउजर इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23। दोस्तों यहाँ पर आपको एक यूआरएल प्रदर्शित हो रहा है, यूआरएल दिखाई दे रहा है W W W dot vacancy guru dot in. दोस्तों ये एक वेबसाइट है जहाँ पर आप सभी प्रकार के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रीड कर सकते हो, पीडीएफ के रूप में वहाँ पर उपलब्ध है, और साथ ही साथ आप उनका एग्जाम ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हो जो कि बिल्कुल फ्री है, मतलब इसका कोई कॉस्ट नहीं है, ठीक है। और यहाँ से आप पढ़ सकते हो, गूगल में सर्च करेंगे W W W dot vacancy guru या फिर ओनली VACANCY GURU लिखोगे आप, ठीक है, वैकेंसी और गुरु आपको लिखना है तो आपके ये वाला खुल जाएगा, ठीक है, जैसा कि यहाँ पर VACANCY GURU लिखा हुआ है। अगर आप गूगल में जाएंगे वहाँ पर लिखेंगे VACANCY GURU, ठीक है, ये लिखने के बाद आपके सामने वेबसाइट खुलेंगी, वहाँ से आप फ्री में जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और टेस्ट देख सकते हैं। आगे चलते हैं, एंटीवायरस क्या है? ऑप्शन है सर्च इंजन है, ब्राउजर है, ऑपरेटिंग प्रणाली, उपरोक्त में से कोई नहीं। और मित्रों एंटीवायरस के बारे में बताना चाहूँगा, यहाँ पर ना तो सर्च इंजन है, ना ब्राउजर है, ना ऑपरेटिंग प्रणाली है, मतलब आंसर रहेगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। आगे हम चलते हैं, पच्चीसवां प्रश्न है, बार कोड रीडर क्या है? ऑप्शन आपके सामने आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटिंग डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, उपरोक्त सभी है। मित्रों बार कोड रीडर, बार कोड को रीड करने के काम में आता है, नहीं रीड करेगा तो इनपुट डिवाइस हुआ ना, आपको मालूम होना चाहिए रीड करने वाला कोई सा भी डिवाइस इनपुट डिवाइस है होता है। स्क्रीन सेवर है, स्क्रीन सेवर क्या है? ऑप्शन है एक ऑपरेटिंग प्रणाली, ट्रोजन हॉर्स का प्रकार, एक एंटीवायरस प्रोग्राम या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही जवाब है दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं। ना तो ऑपरेटिंग प्रणाली है, ना ट्रोजन हॉर्स का प्रकार है, ना एंटीवायरस है, तीनों नहीं है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं इसका सही आंसर है। अगला है दशमलव संख्या का आधार क्या है? और मित्रों इसका सही जवाब है दस। दशमलव संख्या का आधार ही दस होता है, ठीक है, आपको मालूम होना चाहिए क्यों, क्योंकि लास्ट में अगर आप देखोगे दशमलव का जो संख्या होती है उसमें डॉट के बाद, डॉट के बाद दो संख्या होंगी जिसमें ये वाला वहाँ पर इस संख्या इस्तेमाल में ली जाती है। अगला है विंडोज़ में एक चलते हुए प्रोग्राम को दूसरे प्रोग्राम पर जाने के लिए, मतलब आप विंडोज़ में एक एक प्रोग्राम पर काम कर रहे हैं, यानी एम एस पेंट में काम कर रहे हैं आप विंडोज़ में, ठीक है। अब आप एम एस वर्ड जो भी वो भी खुला हुआ है, इससे इस पर स्विच करना चाहते हैं तो आप कौन सा बटन दबाओगे, मतलब एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम पर जाने के लिए कौन सा बटन दबाओगे? तो दोस्तों इसका सही जवाब है alt plus tab. Alt plus tab दबाकर आप एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम पर जा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो शुरू करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? अगर आपको वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो चलाना है तो आप शिफ्ट प्लस एफ फाइव का इस्तेमाल करेंगे। ये मैंने पहले आपको इसी वीडियो में बता दिया है। क्वेश्चन नंबर तीस है, कौन सा प्रिंटर अच्छी गुणवत्ता वाली वेक्टर ग्राफिक्स को छापता है? आपसे पूछा जाए अगर अच्छी गुणवत्ता वाली वेक्टर ग्राफिक्स को कौन छापता है तो इसका सही जवाब रहेगा प्लॉटर, ठीक है। प्लॉटर अच्छी गुणवत्ता वाली ग्राफिक्स को छापने का कार्य करता है। आगे हम चलते हैं। अब आपके मन में एक जहन में क्वेश्चन हो अगर कि सर प्लॉटर होता क्या है। आपने बड़ी बड़ी मशीनें देखी होंगी जिनमें फ्लैक्स या डिजाइन वगैरह प्रिंट होती हैं, मकानों के नक्शे वगैरह, बहुत बड़ी मशीन होती है जितने भी फ्लैक्स और विनाइल वगैरह बनते हैं ना, जो कि प्रचारों में यूज़ में लिया जाता है फ्लैक्स वगैरह, वो सब बनते हैं प्लॉटर से। आगे हम चलते हैं। खालिस्तान एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार दस में सजावटी पार्ट सम्मिलित करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। अगर आपको सजावटी टेक्स्ट लेना है, सजावटी टेक्स्ट है ना, डिजाइन क्या हुआ, तो फिर आप किसका इस्तेमाल करेंगे? सजावट, सजावट को हम आर्ट कह सकते हैं ना, आप सभी को मालूम होना चाहिए आर्ट, ठीक है ना। और टेक्स्ट जो होते हैं इनको हम वर्ड कह सकते हैं, तो इसका सही जवाब रह जाएगा वर्ड आर्ट, ठीक है। वर्ड आर्ट हम ले सकते हैं अगर हमें सजावटी टेक्स्ट इंसर्ट करना हो तो वर्ड आर्ट का इस्तेमाल करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स व क्रोम क्या है? इंटरनेट एक्सप्लोरर, फायरफॉक्स और क्रोम ये सभी ब्राउजर के उदाहरण हैं, वेब ब्राउजर के उदाहरण हैं। दोस्तों एक जानकारी मैं आपको देना चाहूँ, लास्ट टाइम के जो एग्जाम्स हुए थे दो इक्कीस फरवरी और इकतीस जनवरी, ये जो एग्जाम्स हुए थे, इन दोनों एग्जाम्स में VACANCY GURU से जितने भी स्टूडेंट्स ने पढ़ा था, माँ लगभग मैं अगर आपको बताना चाहूँ कि कोई स्टूडेंट होगा जिसके अस्सी से कम परसेंटेज बनी होगी, कोई माइनर स्टूडेंट होगा जिसकी बनी होगी अस्सी से कम, वरना तो अस्सी से अधिक परसेंटेज सबकी बनी है। और अगर जिन्होंने rscit में एक्चुअल में ही VACANCY GURU से तैयारी की है तो उनके तो नब्बे प्लस परसेंटेज बनी थी, ठीक है। आपको एक जानकारी दूंगा कि VACANCY GURU Channel से पूरे पैंतीस में से पैंतीस प्रश्न मिले थे, मतलब एक भी प्रश्न इसके बाहर से नहीं आया था। तो दोस्तों जिस प्रकार के हम आपको प्रश्न बता रहे हैं उनकी तैयारी को आपको उसी प्रकार करनी है अच्छे से, ताकि आप भी पैंतीस में से पैंतीस प्रश्न सही करके आओ। अगला है एम पी थ्री किससे संबंधित है?
ऑप्शन है इंटरनेट से, वीडियो, ऑडियो और उपरोक्त सभी। और इसका सही जवाब है दोस्तों ऑडियो। एम पी थ्री गाने होते हैं जो कि ऑडियो जिनमें बिना चित्र के गाने हम सुनते हैं वो एम पी थ्री होते हैं, चित्र वाले गाने एम पी फोर होते हैं। अगला प्रश्न है एंटीवायरस है। एंटीवायरस क्या है? सर्च इंजन, ब्राउजर, ऑपरेटिंग प्रणाली, उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न रिपीट हुआ है, इसका सही जवाब है उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है ऑपरेटिंग सिस्टम का कार्य क्या है? ऑप्शन है प्रक्रिया management, memory management, file management या उपरोक्त सभी। मित्रों इसका सही जवाब रहेगा उपरोक्त सभी, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम सभी प्रकार के कार्य करता है। इसी प्रकार हमने पूरे 35 प्रश्न इस वीडियो में पढ़े हैं। 35 में से कितने प्रश्न आपने सही किए या आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ ये भी जरूर बताएं कि आप कौन सी जगह से इस वीडियो को देख पा रहे हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर लें और सबसे पहले VACANCY GURU के व्यूवर बने, सबसे पहले वीडियोज़ को देखने वाले व्यूवर बने। बहुत बहुत धन्यवाद।